बोपाल के और रुक करें ही वोपाल से हमारे समात आता गबबर सिंग ठाकूर हमारे साथ सीदे जो गए हैं जी गबबर जी बताएं कि आज बोपाल में क्या कुछ खबरें हैं जो दिन पर सुर्खियों में रहेंगी कि मैं आपको बता दूँ कि अगर हम अदिपर देश बात करें तो मुखमंत्री सिबराशन चोहां से अपन बात करते हैं जो कि किस्ता की नियायर मित्र योजना है उसका आज कहा जाए कारी करम रखता गया है और मिंटो हॉल में रखता गया है लेकिन इसके पहले मुखमंत्री सिबराशन चोहां से इन दौर पहुंचे हैं इन दौर में लाड़ी जैना योजना कारी करम में शामिल हुए और वहां से फिर भोपाल आएंगे तो यह पिर तो सरकार की जो योजना है जो कारी करम है वह है द्वरी तरह पालाव हम कारी करम करें तो कारी करम रखता गया है इसके साथ में जो शपत घ्रेंड का मार हुए वो भी रखता गया है जो कि आज पॉट पर दामन थाम रहे हैं सुमिज जी आज आप कॉंग्रेश का दामन थाम रहे हैं चुकि आपके जो चाचा हैं बोट शुक्ति वीजिपसी में है कारण यह है कि आज मज़्य प्रदेश के युगाओं का घृष्ट अंदेकार में है इनर युगा तैयारी करता है एक्जाम दे रहा है लेकिन ब्यापम गोटाला खारक्षक गोटाला प्याप और अपना पटवारी गोटाले जैसे निक्चाप्रती गोटाले उगार हो रहा है युगाओं का घृष्ट अंदेकार में है पूर्था वेरोजगारी है बात्ती अंता पालिटी की 18 साल की सरकार में युगाओं की आज उगाया दुरगती है कि उनने दर दर बठकना पड़ा है इसलिए बिल्कुल उनका कहना है सुमिझ जी का कि 18 साल में जो युगाओं की विजकी शर्टार में यह बड़ा आरूप लगाया है कि उनके लिए रोजगार नहीं मिल रहा है और रोजगार नहीं मिलने के कारण ये कहा जाये कि ओबरेंट हो रहे हैं और जब के कारण हिए परिशान हो रहे हैं इसी का कारण है कि आज सुमिझ चौवे चूंकि बीज़ सब्सक्राइब करते हैं आप पहले बजरंग शेना के अध्यक्ष रहे हैं फिर आप इसमें भी शामिल हुए आपके साथ में भी बहुत सारे लोग हुए हैं आज सुमिधी भी सामिल हो रहा है तो आपके यहां भी पदादिकारी थी सब्सक्राइब करते हैं पूरे प्रदेश में काम कर रहे हैं और लंबे समय से दुखी थी आज युवाओं की जो हरत प्रदेश पर जैसा अधी सुमिधी ने बताया है बात्तर में बहुत थैनी हैं मामा केवन हजान पाराफ़ों पे देकर पेहनों का बोट ठरीदना चाहती ह कमलाज जी से सकतो आजा है कमलाज जी ने आप लोगों कित तरह कि आज़ी कॉंगरेश में सामिल हुए थी कुछ दिन पहले तो आपको भी कितरे की आसा जी थी उन्होंने कमलाज जी ने मुक्मंत्री बनते ही जगर किसी एगरिमेंट के एक हजार गुशालायक भोली महाकाल के लिए 200 गाओं का तेके दिया था उसको इनने 700 करोण का थर के ब्रस्ता चार कर दिया महाकाल के नाम पर नोने गोटाला किया वियाकम के नाम पर हनेक युवाओं को अप कि अब हमें कोई नहीं आख सकता लेकिन कमलाज जी है और रही दूसरी तरह जो कि बीजे पीशे लोग आ रहे हैं का मानना है बितवात है कि कमलाज की जो योजना है वो सरकार आने के बाद में वो योजना है कही ना कहीं लाबजायक होंगी हम दूसरी ज़ज़े आपको यह दिखा सकते हैं कि जो यहां पर यह पंडाल लगाया गया है इस दरह से जहां पर हिस्टेज बनाया गया है यह तरही भीड है यहां पर आप देचाने की जोग यहां आ रहा है और यहां पर इस पर ही आपक ब्रेंड समार हो है कॉंग्रेश में शामिर होंगे तो बीजे अब आपको बताने की जो धीर है यहां पर रुमाइवाज जी को खुंडे के लिए या यू कहें कुछ कोई में शीने के लोग है जो पुर्भी शानतर के साथ में आ रहा है यहां बजरंगी प्रुना के चारे करता है वो भी आ रहा है तो पुल मिलाकर दिकास के आए कि आए बड़ा कारी क्रम होने चारा है और जो को में स्कारेला है यहां पर पंडार लगाए रहा है यहां पर चाहित रहा है तो चुनाफ से पहले आज बीजीपी को बड़ा जटका लगने वाला है अज बुद्ली से 15 सो लोग कॉंग्रिस जॉइन करने वाले हैं और तमाम जानकार कि अबड़ा है